नमस्कार, गायत्री ज्योतिष केंद्र में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी के एपिसोड हम समय समय पर प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र की हर विधा से संबंधित जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। नवग्रह जनित उपाय हों, मूलभूत समस्याओं से जुड़े हुए उपाय हों या ज्योतिष संबंधित अन्य जानकारियां समय समय पर हम आप लोगों तक पहुंचाते हैं। आज भी हम आप लोगों के लिए अंग सपूर्ण शास्त्र, अंग सपूर्ण शास्त्र वो शास्त्र है जो हमारे शरीर के चिन्ह निशान आदि से हमारे भविष्य के बारे में बताता है कि हमारा भविष्य कैसा रहेगा, आने वाला समय हमारा कैसा रहेगा। तो आज भी हम आप लोगों के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण जानकारी अंग सपूर्ण शास्त्र से लेकर आए हुए हैं। अंग सपूर्ण शास्त्र में बताया गया है कि यदि इस एक जगह पे आपके बाल आ रहे हैं, जो कि बहुत बिरले लोगों के आते हैं, तो ऐसा व्यक्ति महाभाग्यशाली होता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में कभी सुख सुविधाओं की कमी नहीं रहती है, धनादि आदि की कोई कमी नहीं रहती है, हर प्रकार का सुख वैभव ऐसे जातक को प्राप्त होता है। आखिर वो कौन सा स्थान है जिस स्थान पर व्यक्ति के बाल आते हैं? कान, आपके कान के भीतर जो ये हिस्सा होता है इस तरीके से, यहाँ पर को आप कभी भी ट्राई करिएगा कि जिस व्यक्ति के यहाँ कानों में, कान के अंदर के हिस्से में यदि बाल आ रहे हैं, बाल हैं, तो ऐसा जातक महाभाग्यशाली होता है। अक्सर बहुत कम लोगों का ऐसा होता है, जो भाग्यशाली लोग होते हैं, जिन्होंने अपने जीवन में उपलब्धियां प्राप्त करनी होती है अर्थात धन कमाना होता है, ऐसे जातकों के ही कानों में बाल आता है। और विशेष तौर पर 25 वर्ष से 40 वर्ष के मध्य में, 50 वर्ष के बाद तो हो सकता है बहुत से लोगों के अपने आप ही उगाते हैं, लेकिन 25 वर्ष से वैसे 42 वर्ष बताया गया है, लेकिन फिर भी हम 40 वर्ष से 42 वर्ष कहते हैं। 25 वर्ष से 40-42 वर्ष के मध्य में यदि किसी जातक के कानों के भीतर से बाल उग रहे हैं, स्त्री हो या पुरुष हो, तो ऐसे पुरुष व स्त्री महाभाग्यशाली होते हैं। भले कितनी ही गरीबी में उनका जीवन, उन्होंने जन्म लिया हो, जीवन यापन हुआ हो, गरीबी देखी हुई हो, लेकिन अपने जीवन में इन सबको पीछे छोड़ते हुए वह सुख वैभव सब कुछ प्राप्त करते हैं अथवा धन आदि कमाते हैं और अपने साथ साथ ही अपने परिवारजन कुटुंब को भी वह धनी सुख वैभव आदि प्रदान करते हैं। ऐसा अंग सपूर्ण शास्त्र कहता है। तो अंग सपूर्ण शास्त्र की यह बहुत अच्छी जानकारी थी। संभवतः बहुत से लोगों को यह जानकारी पूर्व में पता भी होगी, क्योंकि पूर्व में भी हम इस जानकारी का आज से 3 या 4 वर्ष पूर्व एपिसोड बना चुके हैं, बता चुके हैं आप लोगों तक। अब जिन लोगों ने नहीं देखी है तो उन लोगों के लिए यह अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, यदि आपकी भी उम्र 25 से 42 वर्ष है या मान के चलिए थोड़ा आगे भी है, तो भी अगर कान में बाल आ रहे हैं तो आगे का जीवन, बुढ़ापा भी बहुत अच्छा रहेगा। यदि 50 वर्ष के पश्चात भी आपके कानों में बाल या आ रहे हैं तो समझ लीजिए कि बुढ़ापा, जो कि सबसे कठिन समय होता है मनुष्य जीवन का, सुखमय बीतेगा।
आप सबसे पहले आरोग्यता प्राप्त होगी उस अवस्था में, और पूरा अपने जो पुत्र, नाती, पोते आदि का सब सुख प्राप्त होएगा। तो इतना शुभ बताया गया है कानों में बालों का आना। तो आप भी चेक कर सकते हैं, यदि ऐसा है तो महाभाग्यशाली है और हमारी ओर से आपको अनंत शुभकामनाएं हैं। तो जानकारी पसंद आए तो ज़रूर आगे बढ़ाकर आप शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि हमारी हर प्रकार की जानकारी रहती है गाय-, Gayatri jyotish Kendra की ओर से। जन्म कुंडली विश्लेषण का कार्य भी यहाँ पर क-, सम्मानजनक तरीके से किया जाता है। आप लोग अपनी पत्रिका आदि भी न्यूनतम शुल्क में यहाँ पर को दिखा सकते हैं, अपने बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो जानकारी पसंद आए तो ज़रूर आगे बढ़ाकर शेयर करें। मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।